हलो फ्रेंट्स क्या आपको मिनोपॉज आने के बाद अभी एटेंशन हो रही है कि क्या मिनोपॉज से मेरी सेक्सोल लाइफ भी एफेक्ट होगी क्या मेरे मूड चेंजेज होंगे क्या मुझे नींद आने में समस्य आएगी या और ऐसी क्या प्रॉब्लम्स आएंगी जो मिन आपको मिनोपॉज से आने वाली संबंद समस्याओं के बारे में चर्चा करने जा रही हूं मिनोपॉज एक नॉर्मल स्टेज है लाइफ की जैसे ही मिनार्की होता यानि की महीना आना शुरू होता है तो रेगिलर महीने आते रहते हैं और जैसे आप 50 साल की उमर के असपास पहुशते हैं तापके महीने आना बंद हो जाते हैं तो मिनोपॉज एक नॉर्मल अपनी लाइफ का एक स्टेज है जो कि आना ही आना है लेकिन मिनोपॉज से डरने की ज़रूरत नहीं है मिनोपॉज में कुछ एक चीज़ें होती है कि जो अपने को परेशान कर सकती है सबस कुछ चीज़ें बढ़ जाती हैं, किसी किसी को depression की शिकायत भी हो जाती है, तो ऐसी चीज़ों के लिए यदि आपको mood changes आ रहे हैं, mood swings आ रहे हैं, तो आप योगा और meditation अपनी lifestyle में add कर सकती हैं, और योगा और meditation के बाद भी यदि आपको इंसे आराम नहीं मिल रहा है, आप कि दूसरी common सवाल होता है कि क्या menopause आने के बाद sexual life भी disturbed होगी, कह सकते हैं कि disturbed होगी, बट यदि आप ये समझ लें कि क्या problems आने वाली है और उसको कैसे manage किया जाए, तो हो सकता है कि menopause आपके लिए बून साबित हो, यानि कि जैसे ही menopause आता है, तो definitely आपका pregnancy होने का डर द दूसरा estrogen की कमी और testosterone hormone का level बढ़ जाता है, testosterone hormone sexual desire को बढ़ाता है, तो जैसे ही आपका sexual desire बढ़ता है, तो definitely आप sexual life को जदा एंजोई कर सकते हैं, बट sexual life को enjoy करने में जो problem सामने आएगी, vaginal dryness होने के कारण हो सकता है, आपको intercourse करने में समझ से आए, तो उसकी लिए आप vaginal lubrication यूज कर सकती है, estrogen supplement cream आती है, उनको वजाइना में यानि की local area में अप लगा सकती है, और इसके साथ ही आप pelvic floor exercises साथ में कर सकती है, तो vaginal lubrication और estrogen ointment यूज करने से अपका वजाइना का जो dryness हो चला जाएगा, तो आप comfortably intercourse कर पाएंगे, और sexo life को enjoy कर पाएंगे, testosterone का level बढ़ने के साथ ही साथ किसी-किसी ladies को facial hairs का extra growth सामने देखने को मिलता, यानि कि ये भी common सवाल आता है, menopause ladies का, कि मेरे दाड़ी के जैसे बाल आने लगे हैं, या मूचों जैसे बाल आने लगे हैं, तो ये common समस्या है, इसका इलाज जैसे बाकी ladies करती हैं, normally जैसा waxing कर करवा सकते हैं, या थ्रेडिंग करवा सकते हैं, ये करवा सकते हैं, जो कि cosmetic procedure है, आने को नहीं रोक सकते, क्योंकि estrogen का level कम होने के साथ साथ, testosterone का level बढ़ने की कारण ही, आपके दाड़ी मूच वाले बाल आने लगते हैं, testosterone का बढ़ना एक तरह किसे बून भी होता है, किसे थ साथी ये भी सवाल पूछा जाता है, क्या मेरी skin का जो लस्टर है, चमक है, वो चली जाएगी, थोड़ा तो मीनोपॉस आने के बाद estrogen का level कम होता है, तो definitely skin की looseness थोड़ी बढ़ जाती है, थोड़ी जुरिया आने लगती है, और थोड़ा लस्टर कम हो जाता है, उसके पानी आप जादा पीजी और कुछ कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स होते हैं, वो आप करवा सकती है, जैसे कि बोटोक्स का इस्तेमाल हो गया, या और भी कुछ face lift जैसे कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स होते हैं, जो आप करवा सकती है, इसके अलावा एक और question पूछा जाता है, क्य आइस को भी menopause effect करता है, menopause as such eyes को effect नहीं करता है, aging process होता है, जिसमें कि विजन जैसे कि प्रेस बायोपिया, यानि कि पास के नजर कमजोर होना, नॉर्मल सी बात है, जो फोटिस के बाद हर इंसान में देखी जाती है, उसके लिए आप near classes आप यूज़ कर सकती हैं, विच कुछ लेडी का सवाल होता है कि क्या मेरा वजन बढ़ जाएगा, तो वजन बढ़ने का हर्मोन से कोई ज़्यादा relation नहीं होता है, हाँ डेफिनिटल अगर आप जैसे एज बढ़ती है तो आपके physical activity कम हो जाती है, तो आपके वजन बढ़ने के संभावनाएं बढ़ जाती ह लेकिन यदि आप योगा, meditation और exercise करती है और अपने diet को control रखती है तो weight gain को काफी हट तक control किया जा सकता है, और एक सवाल और पूछा जाता है कि क्या मेनोपॉस आने के बाद मेरी आदाश्त कमजोर हो जाएगी या मैं चीज़े भूलने लग जाऊंगी, तो it is a part of not the मेनोप का हिस्सा नहीं होकर, aging process का हिस्सा होता है, जैसे जैसे इनसान की उम्र बढ़ती है, उसके brain की cells होती है, उनमें degeneration यानि की थोड़ा-थोड़ा regression शुरू हो जाता है, और भूलने की प्रवर्ती नॉर्मली शुरू हो जाती है, कई लोगों का Alzheimer disease होती है, जैसे की forgetfulness होती है, और थोड़ी सी थकान हो सकती है, तोड़ा aging process की वज़े से चीज़ों को इदर दर रख दिया, समय पर जगह पर नहीं रखा, तो ये सारी चीज़ें इस चीज़ें को add करती है, भूल गुलईया को, तो ये सब चीज़ें थोड़ी से manage की जा सकती है, कि यदि आप चीज़ों को हम नहीं बदल सकते हैं, मिनोपॉस के लिए हम जरूर आपको medicine दे सकते हैं, support दे सकते हैं, counselling दे सकते हैं, aging को हमें as a bone ही लेना चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे उमर बढ़ती है, हमारा experience भी बढ़ता है, जिन्दगी का अनुभव बढ़ता है, और हम जिन्दगी में tension वाल नहीं वीडियो में नहीं जनकारी के साथ, तब तक, नमस्युक्राइब